हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं एक और दोस्तों जहाँ पे टॉपिक पे वार, मतलब जहाँ पर हम लोग करेंगे मिक्स्ड सवाल फॉर दोस्तों SSC MTS। लेकिन शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, इस सेशन को शेयर कर देंगे जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सकें। यस, अमित, अलका, प्रसन्न, रोहित, बनिता, रामबिली, अलका, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, और जल्दी जल्दी से सभी लोग शेयर कर दीजिए। यस, तो इस सेशन की हम लोग शुरुआत करेंगे और शुरुआत करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा। देखिए, arise, awake and do not stop until the your goal is reached. देखिए, उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि आपको आपकी मंजिल ना मिल जाए। क्योंकि देखिए, जब आपने दोस्तों यहाँ पे तैयारी की है, अच्छे से कुछ करना चाह रहे हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, खुद पे भरोसा करना पड़ेगा और आगे बढ़ते रहना होगा। इसलिए हम लोग यहाँ पर डेली मिलते हैं, मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? सोमवार से शुक्रवार मिलते हैं। सुबह देखिए सवा सात बजे जुड़ते हैं और आठ बजे तक ये सेशन होता है, जहां पर हम लोग करते हैं देखिए जीके जीएस के सवाल फॉर SSC MTS, IBSA और एसएससी जीडी के भी सवाल इसमें करते हैं। ठीक है, तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और फटाफट से एक बार सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं यहाँ पे पहले क्वेश्चन के लिए। जल्दी जल्दी से एक बार यस टाइप करेंगे। तो यहाँ पे प्रसन्न जी ने यस टाइप कर दिया है, ठीक है। चलिए सिमरन जी ने भी। तो पहले क्वेश्चन के साथ बढ़ते हैं। देखिए, what was the land donated to Jain institution called as per Chola inscriptions. कह रहे हैं कि चोल अभिलेखों के अनुसार जैन सभाओं को दान में दिए जाने वाले भूमि को क्या कहा जाता था? वेलन वगई, शालभोग, पलिचंदम या फिर ब्रह्मदेय। क्या कहते थे सभी लोग बताइए फटाफट से, और मैं भी अब जल्दी जल्दी से शेयर कर देता हूं। ठीक है, चलिए यहाँ पे ये शेयर कर दिया है, जस्ट अ मिनट। ठीक है, और चलिए यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए सी ऑप्शन, सी ऑप्शन उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। देखिए इसको हम लोग क्या कहते थे, पलिचंदम। क्या बोलते थे? पलिचंदम कहते थे, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, शाल भोग किसको दिया जाता था दोस्तों? स्कूल, जैसे ये लैंड वो होती थी जिसको हम लोग दान देते थे, किसके लिए? स्कूल्स के लिए। ठीक है, पाठशालाओं के लिए दिया जाता था, स्कूल्स के लिए देते थे। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। कैसे याद करें, देखिए इसमें शाल भोग आ रहा है और पाठशाला में अगर हम बात करें तो पाठशाला में देखिए शाल आ रहा है, तो इससे याद कर सकते हो शाल भोग। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा।
ब्रह्मदेय दोस्तों वो लैंड होती थी जो कि गिफ्ट कर दी जाती थी किसको? ब्राह्मण को। किसको की दी जाती थी? ब्राह्मण को की जाती थी। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये पूछा जाता है। चोल वंश के जो संस्थापक थे, फाउंडर थे, वो कौन थे? तो विजालिया। कौन थे फाउंडर? विजालिया इसके फाउंडर थे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, विजालिया फाउंडर थे, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ कह रहे हैं उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार was introduced in the year. कह रहे हैं उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जो है युवा पुरस्कार को वर्ष डैश में पेश किया गया था। कब किया गया था? 2004, 2005, 2003 और 2006। तो बहुत ही फेमस पुरस्कार है दोस्तों। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए बी ऑप्शन, लेकिन यहाँ पे प्रसून ने बी नहीं होगा। भूमि जी करेक्ट है, मोनू का करेक्ट आंसर है। जो लोग यहाँ पे 2006 कह रहे हैं, रामबिली बिल्कुल करेक्ट है, Akku very good, correct answer होगा। 2006 में इस अवार्ड को जो है इंट्रोड्यूस किया गया था और ये किसके नाम पर है अवार्ड? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, जो कि दोस्तों एक बांसुरी वादक थे, मतलब फ्लूट बजाते थे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों इसको आ, किसके द्वारा दिया जाता है इस अवार्ड को, तो ये अवार्ड जो है ये संगीत नाटक अकेडमी देती है। कौन देती है? संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा ये दिया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, संगीत नाटक अकेडमी, ठीक है। और 2006 से इसकी शुरुआत हुई थी और ये उन व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने सिंगिंग, ठीक है, सिंगिंग, म्यूजिक, डांसिंग में जो है दोस्तों 40 साल तक अपने जो है दोस्तों यहाँ पे कार्य में, मतलब यहाँ पे अपना जो है बहुत योगदान दिया है, महत्वपूर्ण योगदान दिया है, उनको इस योग जो है दोस्तों पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, जिसका नाम क्या है? उस्ताद, या सॉरी सॉरी यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया, फ्लूट लिख दिया क्या? ओके ओके, ये सहनाई होगा, तो सॉरी ये सहनाई होगा, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ये सहनाई होगा, नॉट फ्लूट, ठीक है, ये क्या हो जाएगा? सहनाई, ठीक है, सहनाई। और दोस्तों अगर हम बात करें फ्लूट से, तो फ्लूट से हरिप्रसाद चौरसिया जी, कौन हो जाएंगे? हरिप्रसाद चौरसिया, इसको करेक्ट कर लीजिएगा दोस्तों, हरिप्रसाद चौरसिया जी जो है वो किससे हो जाएंगे? वो हो जाएंगे फ्लूट से। बिस्मिल्लाह खान जी जो थे वो सहनाई से थे और ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने दोस्तों लाल किला पे सहनाई जो है दोस्तों बजाई थी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा सहनाई। हाँ, पन्ना लाल जी जो है दोस्तों, पन्ना लाल घोष जी, वो भी दोस्तों किससे हैं? फ्लूट से हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके लिए ये रहा, the cell having well organised nucleus with a nuclear membrane are designated as. देखिए केंद्रक झिल्ली के साथ जो है सुव्यवस्थित केंद्र केंद्रक वाली कोशिकाओं को डैश के रूप में नामित किया गया है। ये चीक सेल कहते हैं, ऑटोकैरियोटिक सेल कहते हैं, यूकैरियोटिक सेल कहते हैं और प्रोकैरियोटिक सेल कह रहे हैं। कह रहे हैं दोस्तों जिसमें अच्छे तरीके से डिफाइन हो न्यूक्लियर वगैरह, इसको हम लोग क्या कहेंगे? सी ऑप्शन जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा यूकैरियोटिक। अगर आपसे कहते हैं कि अच्छे तरीके से डिफाइन नहीं होगा तो हम लोग क्या कहते हैं? प्रोकैरियोटिक कहते हैं, ये याद रखिएगा।
देखिए सेल की अगर हम बात करते हैं सेल, ठीक है, तो सेल की जो है दोस्तों स्टडी मतलब अध्ययन को क्या कहा जाता है, साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं, साइटो, ठीक है। साइटो का मतलब होता है सेल और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, तो साइटोलॉजी कहते हैं। सेल की खोज किसने की थी, तो रॉबर्ट, किसने की थी, हुक ने की थी। किसने की थी, रॉबर्ट हुक ने की थी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये भी आपसे पूछा जाता है, ठीक है। और सेल की अगर हम बात करते हैं, आपसे ये पूछा जाता है, तो बेसिक यूनिट होता है दोस्तों हमारी बॉडी का, अगर हम बात करें तो ये बेसिक यूनिट है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। स्मॉलेस्ट यूनिट नहीं है, क्योंकि स्मॉलेस्ट यूनिट कैसे हो जाएगी इसके अंदर दोस्तों, क्योंकि न्यूक्लियस भी होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, तो वो तो और छोटे हो गए, है ना, सेल से भी छोटे हो गए, तो ये दोस्तों स्मॉलेस्ट यूनिट नहीं है, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसके अंदर और भी छोटी छोटी यूनिट्स होती हैं, ठीक है। सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, जिसको नाभिक कहते हैं, और न्यूक्लियस की खोज की गई थी रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। किसके द्वारा, रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता है, क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया, जिसको power house of the cell कहते हैं। क्या कहते हैं, power house, power house of the cell, ठीक है। और सेल के अंदर लाइसोसोम भी होता है, लाइसोसोम जिसको सुसाइडल बैग भी कहते हैं, सुसाइडल बैग, ठीक है। राइजोसोम भी होता है, क्या होता है, राइबोसोम, ठीक है। और राइबोसोम को क्या कहा जाता है, प्रोटीन फैक्ट्री। क्या कहते हैं, प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगले सवाल चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अगला सवाल क्या कह रहा है कि which Indian player won the most medal at the Commonwealth Game 2022। कह रहे 2022 के राष्ट्रमंडल खेल में किस भारतीय खिलाड़ी ने सर्वाधिक पदक जीते थे? क्या वो जो है पुसरला वेंकट सिंधु, अमित पंघल, शरद कमल या साथियान जो है गणसेकरन? किसने जो है दोस्तों सबसे ज्यादा पुरस्कार जीते थे? शरद कमल, शरद कमल कह रहे हैं, तो जो लोग शरद कमल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। शरद कमल अचंता इनका पूरा नाम है। और ये किस खेल से संबंधित है? तो ये दोस्तों टेबल टेनिस से, ठीक है, किससे? ये टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इन्होंने सिंगल में, डबल में, दोनों में ही स्वर्ण पदक इन्होंने जीता था, ठीक है। कॉमनवेल्थ गेम अगर हम 2022 की बात करते हैं तो आपसे पूछा जाएगा कि ये कहाँ पर हुआ था, तो कहाँ पर हुआ था दोस्तों? बर्मिंघम में हुआ था क्या? जल्दी से बताइए, या फिर कहीं और पर हुआ था? सभी लोग बताएंगे कहाँ पर हुआ था, ठीक है। अच्छा, कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारत का स्थान क्या था, ये भी आपसे पूछा जाएगा कि इंडिया का स्थान क्या था, तो ये चौथा था। भारत ने कितने मेडल जीते थे? तो इकसठ मेडल जीते थे, ये भी याद रखेंगे। जिनमें से स्वर्ण पदक भारत ने कितना जीता था? बारह, बाईस जीता था, ठीक है। सिल्वर रजत पदक किसने जीते थे? सोलह जीते थे। और ब्रॉन्ज मतलब कांस्य पदक जो है तेईस जीता था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। टोटल काउंट करेंगे तो इकसठ मेडल आ जाएगा। कॉमनवेल्थ की ओपनिंग सेरेमनी में जो है दोस्तों फ्लैग बेयरर कौन थे? तो फ्लैग बेयरर आपसे पूछे जाते हैं ओपन सेरेमनी में, तो वो कौन थे? हरमनप्रीत सिंह। कौन? हरमनप्रीत सिंह।
और कौन थे जल्दी से बताइए, लवलीना बोरगोहेन। कौन? लवलीना बोरगोहेन जो है दोस्तों ओपनिंग सेरेमनी में थी, ये ध्यान रखिएगा। देखिए अगर हम बात करते हैं कॉमनवेल्थ गेम जो है कितने साल के गैप पे होता है, चार साल के गैप पे, ठीक है, फोर इयर्स के गैप पे होता है, ठीक है। तो 2018 में इससे पहले हुआ था, ठीक है, और वो कहाँ पर हुआ था, ग्लासगो में हुआ था, ये ध्यान रखिएगा। और वहाँ पर भारत जो है दोस्तों कौन से स्थान पे था, तो इंडिया जो था वो छठे स्थान पे था। और कितने मेडल जीते थे, तो छाछठ मेडल जीते थे। गोल्ड कितने जीते थे, छब्बीस जीते थे। सिल्वर जो है बीस जीते थे और ब्रॉन्ज जो है बीस जीते थे। टोटल काउंट करेंगे छाछठ आ जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इंडिया कौन से स्थान पे था, सॉरी तीसरे स्थान पे था, तीसरे स्थान पे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, तीसरे स्थान पे, ठीक है। चले आगे, इंडिया तीसरे स्थान पे था। टोटल हमने छाछठ मेडल जीते थे, ठीक है। हम किसकी बात कर रहे हैं, 2018 की बात कर रहे हैं। अगले सवाल बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि दोस्तों अगर आप तैयारी कर रहे हैं एसएससी रेलवे डिफेंस एग्जाम की, तो दोस्तों आप लोग जुड़ सकते हैं सुपर कोचिंग में, ठीक है। और ये डेली क्लास होती है यूट्यूब पर सुबह सवा सात से आठ बजे, तो अभी आठ बजे तक ये क्लास चलेगी। और अगर आप एसएससी डिफेंस रेलवे कर रहे हैं तो जुड़ सकते हैं सुपर कोचिंग पे, जहां पे testbook लेकर आया है सिलेक्शन का संकल्प सेल। और ये दोस्तों दोस्तों आपको डिस्काउंट मिल रहा है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे का एसएससी जीडी कोर्स जो है वो तीन सौ चौबीस रुपए में मिल रहा है। आईबीएसीआई का कोर्स जो आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का वो एक हज़ार सात सौ नौ का मिल रहा है। और आईबी सिक्योरिटी का जो है दोस्तों दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे का दो सौ उनहत्तर मिल रहा है। सिमिलरली रेलवे का एग्जाम आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको सिर्फ क्या करना है, कूपन कोड का इस्तेमाल करना है Gaurav M G A U R A V M for maximum discount. यहाँ पे आपको लाइव क्लास मिलती है जिससे आप डाउट क्लियर कर सकते हो, मॉक टेस्ट मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और रिवीजन के लिए आपको पीडीएफ वगैरह भी मिलते हैं। किस तरीके से अवेल करना है वो मैं आपको at the end of class बता दूंगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। On which of the following model was the second five year plan based? कह रहे हैं द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो थी वो निम्नलिखित में से किस मॉडल पर आधारित थी? क्या वो महालनोबिस मॉडल पर, इंडिकेटिव मॉडल पर, गुनार मॉडल पर या फिर हैरोड डोमर मॉडल पर? किस पे बेस्ड थी जल्दी से बताइए सभी लोग यहाँ पे। तो जो लोग पीसी महालनोबिस कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए पंचवर्षीय योजना की अगर हम बात करते हैं तो टोटल बारह हमारे यहाँ पंचवर्षीय योजना हुए हैं, जिनमें से पहला जो है दोस्तों कब से कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ छप्पन तक हुआ था, जो कि किस मॉडल पे बेस्ड था, तो हैरोड डोमर मॉडल पे था। किस पे था? हैरोड डोमर मॉडल पे था, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों सेकंड फाइव ईयर प्लान जो था उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ इकसठ तक, नाइनटीन सिक्सटी वन तक था, ये महालनोबिस मॉडल पे था। अभी आप लोगों ने बताया महालनोबिस मॉडल पे, ठीक है। और महालनोबिस को ही दोस्तों फादर ऑफ स्टेटिस्टिक्स कहा जाता है, सांख्यिकी के पितामह कहलाते हैं, ठीक है। और थर्ड फाइव ईयर प्लान जो था वो कब से कब तक था, उन्नीस सौ इकसठ से लेके उन्नीस सौ छाछठ तक था, ठीक है, जो कि कहते हैं हम लोग गाडगिल योजना। क्या कहते हैं? गाडगिल योजना कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल।
Which of the following scientist discovery pair is not correct? कह रहे हैं निम्नलिखित में से जो है कौन सा वैज्ञानिक खोज युग में सही नहीं है। कह रहे हैं अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने जो है इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, थॉमस अल्वा एडिसन ने इलेक्ट्रिक बल्ब की की थी, अल्बर्ट आइंस्टीन ने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की और जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की। इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है ये आपको बताना है, जल्दी से बताइए। कुछ लोग कह रहे हैं सर डी ऑप्शन, दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा, डी ऑप्शन क्या कह रहा है, जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की। तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, अर्नेस्ट रदरफोर्ड इलेक्ट्रॉन। क्यों? क्योंकि अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने इलेक्ट्रॉन की खोज थोड़ी की थी, इलेक्ट्रॉन की खोज जो है वो किसने की थी, वो तो जे जे थॉम्सन ने की थी। किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी, ठीक है। प्रोटॉन की खोज, देखिए प्रोटॉन की खोज कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो याद रखिएगा गोल्डस्टीन ने की थी। अगर आपको गोल्डस्टीन नहीं दिया है, अगर नहीं दिया रहेगा ऑप्शन में तब आप रदरफोर्ड लगा दीजिएगा, अन्यथा अगर आपको गोल्डस्टीन दिया है तो आपको गोल्डस्टीन ही टिक लगाना है। एनसीईआरटी में गोल्डस्टीन मेंशन है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको याद रखना है कि न्यूट्रॉन की खोज जो है चैडविक ने की थी। किसकी? न्यूट्रॉन की खोज जो है ये चैडविक ने की थी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। किसने? चैडविक ने। चलिए आगे बढ़ते हैं, और अल्बर्ट आइंस्टीन ने तो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी दी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which is deducted from the net national product to get national income. कह रहे हैं राष्ट्रीय आय प्राप्त करने के लिए जो निवल राष्ट्रीय उत्पाद किसे किस राशि को घटाया जाएगा, सब्सिडी को, कैपिटल कंजप्शन अलाउंस को, इनडायरेक्ट टैक्स को या फिर इंटरेस्ट को, किसको घटा देंगे तो जिससे आपका नेशनल इनकम निकल कर आ जाएगा। जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे कह सर बी ऑप्शन, कुछ लोग कह sir A option, correct answer यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा option number three, indirect tax को जो है यहाँ पे हटा देंगे तो आपका क्या निकल कर आ जाएगा, नेशनल इनकम। यहाँ पे सबके आंसर अलग अलग क्यों आ रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे किसको रिमूव करेंगे आप लोग, इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। इनडायरेक्ट टैक्स को रिमूव करने पे आपका नेशनल इनकम। अच्छा, इनडायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल क्या है, तो जीएसटी। जीएसटी क्या है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। क्या है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। क्या है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स इसका जो है दोस्तों फुल फॉर्म है, मतलब वस्तु एवं सेवा कर, ठीक है। और ये कब आया था, 1 जुलाई 2017 को। कब आया, 1 जुलाई 2017। इसलिए 1 जुलाई को जो है क्या मनाया जाता है, जीएसटी डे मनाया जाता है, ठीक है। जीएसटी से रिलेटेड दोस्तों एक समिति है जिसका नाम है विजय केलकर समिति। क्या नाम है, विजय केलकर जो है कमेटी बोल लीजिए या फिर समिति बोल लीजिए, ठीक है। जीएसटी जो है हमारे भारतीय अनुच्छेद में किसमें मेंशन है, तो दो सौ उन्यासी ए में मेंशन है, टू सेवेंटी नाइन ए में मेंशन है, ठीक है। चलिए next question, which of the following state government launch new portal Maha sorry Mahalabharthi under government at your door step initiative. कह रहे निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने आपके द्वार पहल पर सरकार के तहत नया पोर्टल महालाभार्थी लॉन्च किया है? तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरला। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताएंगे।
महाराष्ट्र कह रहे हैं दिशांत जी, ओके। ईशांत भी कह रहे हैं सर सी होना चाहिए। आ, केरला कह रहे हैं ए एम के। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर यहाँ पे महाराष्ट्र हो जाएगा। देखिए महाराष्ट्र की अगर हम बात करें, यहाँ की कैपिटल क्या है? मुंबई है, ठीक है। मुंबई को फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं एकनाथ शिंदे। कौन है? एकनाथ शिंदे हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ के जो आ, गवर्नर हैं, गवर्नर वो रमेश बैस जी हैं, ठीक है। तो इनका नाम ध्यान रखिएगा, ये आपसे पूछे जा सकते हैं, रमेश बैस, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, आपसे ये पूछा जाएगा कि बताइए औरंगाबाद का नाम 2023 में औरंगाबाद का नाम बदल दिया गया है, ठीक है। औरंगाबाद कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। और औरंगाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो छत्रपति संभाजी नगर। क्या कर दिया गया है? छत्रपति संभाजी नगर कर दिया गया है, ठीक है, संभाजी नगर कर दिया गया है, ये ध्यान रखिएगा। आपसे पूछेंगे 2023 में डीपेस्ट मेट्रो, ठीक है, सबसे गहरी मेट्रो की जो शुरुआत हुई है वो कहाँ पर हुई है? तो वो महाराष्ट्र में हुई है। कहाँ पर? पुणे में, ठीक है। कहाँ पर? पुणे में जो है डीपेस्ट मेट्रो की शुरुआत हुई है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, which of the following hill is a part of the Patkai range. कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी जो है पहाड़ी पटकई जो है श्रृंखला का हिस्सा है? नंदी हिल, बिल या फिर बिलिग्रे बिलिरंगा हिल, या फिर दोस्तों कार्डमम हिल, या फिर लुशई हिल। कौन सा है दोस्तों जो है यहाँ पर हिल जो है कि किसका हिस्सा है? पटकई रेंज का। फटाफट से बताइए। नंदी, नंदी कह रहे हैं तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लुशाई हिल। करेक्ट आंसर क्या होगा? लुशाई हिल। देखिए आपके एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है कि नंदी हिल जो है ये कहाँ पर है, फटाफट से सभी लोग मुझे बताएंगे। देखिए नंद, देखिए अलग अलग है। नंदी हिल जल्दी से बताइए कहाँ पर है, किस राज्य में है, मतलब नंदा देवी हिल और नंदी हिल। नहीं नहीं नहीं, उत्तराखंड में नहीं है, नंदी हिल पूछा है। देखिए गलती हो गई यहाँ पे। चलिए होमवर्क लिख लीजिए कि भाई नंदी हिल कहाँ पर है, ये किस स्टेट में है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है। और ये सभी लोग होमवर्क में मुझे बताइएगा। पहला होमवर्क लिख लीजिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा क्लास के बाद। नंदी हिल पूछा है, नंदा देवी हिल नहीं पूछा है, ठीक है। चलिए देखते हैं कितने लोग आंसर करेंगे। ब्लैक शाइन बिल्कुल करेक्ट आंसर की तरफ जा रहे हैं, क्रिश जा रहे हैं, लेकिन वो होमवर्क है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे गलती आप लोगों ने कर दी है। अगला सवाल, When was the second round table conference held? कह रहे हैं द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? 1935 में, उन्नीस सौ उनतालीस, 1931 और उन्नीस सौ उनतीस में। कब किया गया था जल्दी से बताइए। इकतीस इकतीस जो लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। देखिए तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, 1930, 1931 और 1932, ठीक है। 1931 में पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, ठीक है, आरटीसी मतलब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, ठीक है। 1931 में सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस और 1932 में थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। और तीनों गोलमेज सम्मेलन को, ठीक है, किसने अटेम्प्ट किया था? तो बी आर अंबेडकर जी ने किया था। किसने? बी आर अंबेडकर जी ने किया था, ठीक है। और जो है सप्रू जी ने किया था। किसने? सप्रू जी ने किया था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, सप्रू जी ने किया था। अच्छा, महात्मा गांधी जी ने कौन सा किया था? तो 1931वां का जो था उस वो दोस्तों मोहनदास करमचंद गांधी जी के द्वारा जो है अटेंड किया गया था। ये एकमात्र सेशन था जो कि दोस्तों गांधी जी ने अटेम्प्ट किया था, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं 1931 में गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ था, ठीक है, गांधी इरविन समझौता हुआ था, ठीक है, गांधी इरविन पैक्ट कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। और ये दोस्तों इसी पैक्ट को कहा जाता है दिल्ली पैक्ट, दिल्ली समझौता कहते हैं, क्या कहते हैं? दिल्ली पैक्ट भी कहते हैं। अब देखिए दोस्तों 1932 में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या हुआ था? यहाँ पर हुआ था आ, पूना पैक्ट। कौन सा हुआ था? पूना समझौता, ठीक है, पूना पैक्ट कहते हैं। और ये किसके किसके बीच में हुआ था? तो बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के बीच में। किसके? बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के बीच में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कॉम्युनल अवार्ड कब मिला था, तो 1932 में ही कॉम्युनल अवार्ड भी मिला था, ठीक है, कॉम्युनल अवार्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अच्छा, productivity of an ecosystem is composed of which of the following? कह रहे हैं एक पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता निम्नलिखित में से किससे बनी होती है? क्या वो cross gross productivity and primary productivity, primary and secondary productivity, net productivity and consumption, net prime productivity and gross prime productivity. Correct answer क्या? यहां पे डी ऑप्शन कह रहे हैं सिमरन, ओके। अभिजीत कह रहे सर बी होना चाहिए, रोशन कह रहे सर ए। तो दोस्तों सबके अलग अलग जो डी कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। Net prime productivity and gross prime productivity correct answer होगा। शुद्ध प्राथमिक जो है उत्पादकता और सकल प्राथमिक उत्पादकता जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला question, Who among the following has assumed charge as the president of the National Rifle Association of India? निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ठीक है, करंट अफेयर क्वेश्चन। क्या वो रनिंदर सिंह हैं, अमित सिन्हा हैं, कलिकेश नारायण सिंह देव हैं और जोगिंदर सिंह हैं? दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, तो जल्दी जल्दी से जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया एक बार फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे sir C option, C option, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? चलिए करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, C option Kalikesh Narayan Singh Deo correct answer होंगे। देखिए अपॉइंटमेंट की बात कर रहे हैं तो अपॉइंटमेंट से देखिए क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से।
अभी देखिए आपके एग्जाम को फरवरी में होना है, ठीक है, ठीक है, फरवरी सॉरी उसके बाद होना है, है ना, फरवरी में जीडी का एग्जाम है, उसके बाद होगा। तो आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन बने, तो आप कहोगे मोहन यादव बने। कौन बने? मोहन यादव बने। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर कौन बने? तो विष्णु देव साई बने। कौन बने? विष्णु देव साई बने, ठीक है। फिर आपसे पूछेंगे कि बताइए तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन बने, तेलंगाना के मुख्यमंत्री जो है कौन बने, तो आप कहोगे रेवंत रेड्डी बने। कौन बने? रेवंत रेड्डी बने। फिर आपसे पूछेंगे कि मिजोरम के कौन बने, ठीक है, चीफ मिनिस्टर, तो मिजोरम के चीफ मिनिस्टर पू लाउधोमा बने, ठीक है, पू लाउधोमा बने, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर आपसे पूछेंगे कि राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन बने, तो राजस्थान के मंत्री भजन लाल शर्मा। कौन बने? भजन लाल शर्मा बने, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ कह रहे which of the following unit is a supplementary quantities unit. कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक पूरक राशि का मात्रक है? क्या वो सेकंड है या स्टेरेडियन है, कैंडेला है या फिर न्यूटन है? क्या होगा दोस्तों यहाँ पे जल्दी से बताइए। वेरी गुड भूमि, हर्ष, बहुत ही बढ़िया। चलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा स्टेरेडियन। क्या होगा? स्टेरेडियन हो जाएगा। देखिए दो तरह की यूनिट होती है, एक सेकेंडरी होती है और एक दोस्तों क्या होती है, प्राइमरी, ठीक है। क्या होती है? प्राइमरी होती है और एक सेकेंडरी यूनिट होती है, ठीक है, सेकेंडरी यूनिट। तो प्राइमरी यूनिट जो होती है इसको हम लोग बेसिक यूनिट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Basic unit. और ये सात प्रकार की होती है, जैसे कि डिस्टेंस हो गई, ठीक है, तो मीटर हो गई, डिस्टेंस की मीटर हो गई, ठीक है। फिर उसका टाइम की हो गई सेकंड, क्या हो गई, टाइम हो गया सेकंड। फिर उसके बाद आपसे पूछेंगे यहाँ पे, आ, आ, यहाँ पे वेट का हो गया किलोग्राम, तो मतलब <coughs> यहाँ पे क्या हो गया, किलोग्राम हो गया, केजी हो गया, वेट हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद आपको देखेगा करंट का, तो करंट का यूनिट क्या हो गया, एम्पियर हो गया। अमाउंट, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का तो मोल हो गया, ठीक है, मोल हो गया, ठीक है। इंटेंसिटी ऑफ लाइट का तो कैंडेला हो गया, क्या हो गया, कैंडेला हो गया। टेम्परेचर का तो केल्विन हो गया, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हो गए। सेकेंडरी यूनिट में आता है आपका स्टेरेडियन और जो है दोस्तों कौन सा आता है वो मुझे आप कमेंट करके बताएंगे। दो ही आती है, ठीक है, एक स्टेरेडियन होता है और दूसरा कौन सा होता है, ठीक है, प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल होते हैं ना, तो एक को तो स्टेरेडियन बोलते हैं, दूसरे को क्या बोलते हैं वो आप बताएंगे, ठीक है। चलिए अगला question, teak is the dominant species of which of the following forest. कह रहे हैं सागौन निम्नलिखित में से किस वन की जो है प्रमुख प्रजाति है? क्या ये ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट है, tropical evergreen forest, temperate evergreen forest और मैंग्रोव फॉरेस्ट? क्या होगा दोस्तों? लगभग सौ लोग यहां पर लाइव है, जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए डेढ़ सौ के ऊपर लेके चलते हैं।
हाँ बेसिक यूनिट सेवन होते हैं, वेरी गुड डैशिंग रोशन। यहाँ पे कह रहे सर डी होना चाहिए, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे होगा option number one T D F, मतलब tropical deciduous forest correct answer हो जाएगा, जिसपे आपको टीक जो दोस्तों ये टीक पेड़ होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, जिसको हम कहते हैं सागौन, ठीक है। अगला question, which of the following five year plan given the slogan of गरीबी हटाओ। देखिए कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया? नौवें, पांचवें, तेरहवें या फिर सातवें पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। तो जो लोग कह रहे हैं पांचवां पांचवां, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि पंचवर्षीय योजना मतलब फाइव ईयर प्लान ये किस देश से लिया गया है, तो आप कहोगे यूएसएसआर से, ठीक है। कहेंगे यूएसएसआर ने इसको कब शुरू किया था, तो हम कहेंगे 1928 में शुरू किया था। कौन इंट्रोड्यूस किया था वहां पे, तो जोसेफ स्टालिन ने किया था। किसने? जोसेफ स्टालिन ने किया था, ये ध्यान रखिएगा। कहाँ पे? यूएसएसआर में। हमारे भारत में इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, और ये कौन लेकर आई थी, तो योजना आयोग लेकर आई थी, मतलब प्लानिंग कमीशन इसको लेकर आई थी, ठीक है। और पांचवा जो था दोस्तों पंचवर्षीय योजना, ये सिर्फ चार साल के लिए था। कितने? फोर ईयर्स के लिए। देखिए वैसे तो देखा जाए कि पंचवर्षीय योजना पांच साल के लिए होना चाहिए, लेकिन ये चार साल के लिए था। कब से कब तक? उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ अठहत्तर तक। कब से कब तक? उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ अठहत्तर तक था। और इसके बाद जो है दोस्तों प्लानिंग, सॉरी रोलिंग प्लान आ गया था उन्नीस सौ अठहत्तर में, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल आपके लिए ये रहा। देखिए यहाँ पे दोस्तों आपको मैच द फॉलोइंग दिया गया है, एक तरफ न्यूट्रिएंट दिए गए हैं, एक तरफ उसके एग्जाम्पल दिए गए हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट और मिनरल, ठीक है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और खनिज आपको यहाँ पे मैच करके बताना है कौन सा करेक्ट है, ए बी सी डी कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये आपको बताना है। सर आज डेली जीके क्लास नहीं हुआ क्या? मयंक जी कौन सी क्लास की बात कर रहे हैं? करंट अफेयर की बात करें, करंट अफेयर हुआ था, आप नहीं जुड़े क्या? यहाँ पे डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? अब देखिए प्रोटीन की बात कर रहे हैं, प्रोटीन की, ठीक है। तो प्रोटीन देखिए, प्रोटीन का एग्जाम्पल मायोसिन है, तो ए का फोर होना चाहिए और ए का फोर एक ही ऑप्शन मिल रहा था, इसी से आप एलिमिनेट कर सकते थे, ठीक है। कोई एक भी पकड़ लेते तो यहाँ पर आप आसानी से एलिमिनेट कर सकते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, what is the difference in the number of years between the summer and the winter Olympic event? कह रहे हैं ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक जो है आयोजन के मध्य वर्षों की संख्या में जो है कितना अंतर होता है, एक साल का, दो साल का, चार साल का या तीन साल का। ये दोस्तों विंटर और समर ओलंपिक की बात कर रहे हैं, ठीक है। समर ओलंपिक की अगर हम बात करें तो दोस्तों समर ओलंपिक में चार साल का गैप होता है, ठीक है। दो हज़ार बीस में हुआ था टोक्यो ओलंपिक, अब जो है दोस्तों दो हज़ार चौबीस में होगा, राइट। लेकिन दो हज़ार बाईस में आपका क्या हुआ था, ये हुआ, अगर हम सॉरी दो हज़ार बाईस में कौन सा, winter Olympic, right, winter Olympic.
विंटर ओलंपिक 2022 में हुआ और जो है 2020 में जो हुआ ये समर ओलंपिक हुआ, ठीक है। तो अब हमको बताना था समर और विंटर के बीच में, तो कितना साल का गैप है, 2020 में ये, 2022 में ये, दो साल का गैप है, ठीक है। विंटर भी चार साल पे होता है और समर भी चार साल पे होते हैं, लेकिन समर और विंटर के बीच में दो साल का गैप होता है, ठीक है। इसकी पीडीएफ, यस संदीप जी, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, जैसे ही क्लास खत्म होगा ना तो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अगर आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े, जुड़ जाइए, at the rate Gaurav sir testbook आपको सर्च करना है, वहां पे जुड़ जाना है, ठीक है। मैं आपको जो है दोस्तों यहाँ पे लिंक शेयर कर देता हूँ, ठीक है। संदीप जी आपको वहां से पीडीएफ मिल जाएगी, उसकी टेंशन बिल्कुल ना लें आप लोग, ठीक है। ये रहा आप लोगों के लिए लिंक, ठीक है, जिससे आप लोग टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। ये लाइव चैट पे मैंने दे दिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, व्हाट इज, ये तो हो चुका है डिफरेंस बिटवीन, ठीक है। अच्छा एक बार क्वेश्चन पूछा गया फादर ऑफ ओलंपिक किसे कहा जाता है, ठीक है, फादर ऑफ ओलंपिक किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया, फादर ऑफ ओलंपिक। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, कि भाई पितामह किसे कहा जाता है ओलंपिक का, तो पैरी दी कुबर्टिन को। किसको कहते हैं? पैरी दी कुबर्टिन को कहा जाता है। किसको? पैरी दी कुबर्टिन को, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, एज पर सेंसस दो, अ, दो हज़ार ग्यारह, which state has the highest percentage of the scheduled tribe population and the total scheduled tribe population in India? कह रहे हैं कि भारत की 2011 जनगणना के अनुसार भारत में कुल अनुसूचित जनजाति की आबादी में अनुसूचित जनजाति और की आबादी का सबसे अधिक प्रतिशत किस राज्य में है? क्या गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़? सबसे ज्यादा आपको अनुसूचित जनजाति यहाँ पे कहाँ पे मिलेगी? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश, तो करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। चलिए मध्य प्रदेश की अगर हम बात करते हैं तो अब यहाँ के दोस्तों सीएम कौन हो गए? तो मोहन यादव, जरूर याद रखिएगा मोहन यादव, ठीक है, बार बार रिवाइज करिएगा जिससे आपको याद हो जाए। गवर्नर जो है वो कौन है? मंगू भाई छगन भाई। कौन है? मंगू भाई छगन भाई, ठीक है, नाम ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। Who inaugurate a 15 day long Adi Mahotsav on February 16 2023? ठीक है, इस बार का न्यूज है, मतलब 2023 का न्यूज है, ठीक है, कि 16 फरवरी 2023 को 15 दिवसीय आदि महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? नरेंद्र मोदी, द्रौपदी मुर्मू, अर्जुन मुंडा और जगदीप धनखड़। किसने किया? जल्दी जल्दी से बताइए फटाफट से। कह रहे हैं मोदी जी ने किया, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन हो जाएंगे भाई? नरेंद्र मोदी करेक्ट आंसर होंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, Narendra Modi is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अच्छा, Sattriya, Sattriya is the classical dance form of which of the following state? कह रहे सतरिया जो है निम्नलिखित में से किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? क्या ये तमिलनाडु का है, उत्तर प्रदेश का है, महाराष्ट्र का है या फिर असम का है? कहाँ का है सतरिया? तो जो लोग असम असम कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सतरिया डांस जो है दोस्तों ये लेटेस्ट या तो लास्ट क्लासिकल डांस आप कह सकते हो, ठीक है, या फिर लेटेस्ट जो है क्लासिकल डांस कह सकते हो, या फिर न्यूएस्ट क्लासिकल डांस भी कह सकते हो, ठीक है। सतरिया जो है ये शंकरा देव जी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। किसके द्वारा? शंकरा देव जी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। और कहाँ पे किया गया था? तो असम में, ठीक है, याद रखेंगे। असम के जो मुख्यमंत्री हैं, सीएम हैं, वो कौन है? तो वो हैं दोस्तों हेमंत बिश्व शर्मा। कौन है? हेमंत बिश्व शर्मा जो है यहाँ के क्या हैं, मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। यहाँ के राज्यपाल गवर्नर की अगर हम बात करते हैं तो गुलाब चंद कटारिया, जीसी कटारिया यहाँ के क्या हैं, यहाँ पे गवर्नर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। The word service, service is related to which of the following game, ठीक है। सर्विस शब्द जो है निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से, कबड्डी से, बॉक्सिंग से या फिर वॉलीबॉल से? किससे संबंधित है सर्विस, जल्दी से बताइए। आ, यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग वॉलीबॉल करें, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जैसे बैडमिंटन में भी सर्विस होता है, आप लोग सर्विस मारते हैं, वॉलीबॉल में भी क्या होता है, जब वो बॉल लेकर वो लाइन से ले ऐसे किस तरीके से वॉलीबॉल को मारता है अगले मतलब अपोजिशन में, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, सर्विस कहेंगे। तो वॉलीबॉल यहाँ पर करेक्ट आंसर होना चाहिए। और वॉलीबॉल में छः प्लेयर पार्टिसिपेट करते हैं, कितने? छः प्लेयर जो है इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। वॉलीबॉल की अगर हम ग्राउंड की बात करें, कुछ इस प्रकार से इसका ग्राउंड होता है, ठीक है। यहाँ पर एक लाइन होती है, यहाँ पर एक लाइन होती है, ये तीन मीटर की दूरी पे लाइन होती है, ठीक है। यहाँ पर तीन मीटर होता है, ये नेट होता है, ठीक है, क्या होता है, नेट होता है। और ये दोस्तों छः मीटर होता है, कितना होता है, छः मीटर होता है, ठीक है। टोटल जो है अठारह मीटर होता है ये, और ये नौ मीटर होता है, ठीक है, नौ मीटर, ये याद रखिएगा। एक मीटर का नेट होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, अच्छा वॉलीबॉल में जो सेंटर पे खेलता है ना, ठीक है, अगर हम वॉलीबॉल की बात करें, अगर सेंटर पे जो खेलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिब्रो कहते हैं। क्या कहते हैं, लिब्रो। क्या कहते हैं, लिब्रो कहते हैं, जो सेंटर पे खेलता है, ठीक है। आपने देखा होगा वॉलीबॉल में रोटेशन होता है, बट लिब्रो रोटेशन नहीं करता, लिब्रो हमेशा एक ही जगह पर रहता है, बाकी लोग रोटेट कर रहे होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, द शीश महल और the palace of mirror is situated in which state. कह रहे हैं शीश महल जो है किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, गुजरात, बिहार और पंजाब। कहां पर देखने को मिलेगा शीश महल आपको? राजस्थान कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा भाई पंजाब। शीश महल की बात हो रही है तो पंजाब में आपको देखने को मिलेगा। पंजाब दोस्तों दो शब्द से बना है, पंज प्लस आब, ठीक है। यहीं पे दोस्तों आपको पंजनाद मिलते हैं, पंजनाद, ठीक है। पंजनाद का मतलब है पांच नदियां, तो इसको पंचनाद भी कहते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और अगर हम बात करते हैं पंजाब जो है दोस्तों, यहाँ पे सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है गेहूं का, ठीक है। भारत में अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा कहाँ पर उत्पादन होता है गेहूं का, तो पंजाब में। पंजाब में ही मनाया जाता है त्यौहार बैसाखी। और आपके एग्जाम में पूछा गया कि बैसाखी किस महीने में मनाया जाता है, अप्रैल के महीने में। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन जो है खालसा पंथ की जो है शुरुआत की गई थी, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, Which of the following article of the Constitution of India lays down that access to public places cannot be denied? कह रहे हैं कि भारत के संविधान निम्नलिखित में से जो है कौन सा अनुच्छेद यह बताता है कि सार्वजनिक स्थानों में पर प्रवेश से इनकार नहीं किया जा सकता है। सत्रह, सोलह, पंद्रह और चौदह, सभी लोग बताएंगे यहाँ पे फटाफट से। आ, ठीक है, पंद्रह कह रहे हैं कुछ लोग, सोलह कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर पंद्रह। क्यों? क्योंकि देखिए पंद्रह में क्या कहा गया है कि जो भी दोस्तों भेदभाव होते हैं लिंग के आधार पर, जन्म के स्थान के आधार पर, या फिर दोस्तों अगर हम बात करते हैं जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, तो वो नहीं होना चाहिए। अब जब इस आधार पर नहीं होना चाहिए तो वो आपको रोक नहीं सकते हैं, राइट, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, देखिए राइट टू इक्वलिटी के अंतर्गत ही आता है, ठीक है, समानता के अधिकार के अंतर्गत आता है right to equality. Right to equality किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक है? तो चौदह से लेके अठारह तक है, ठीक है। चौदह में क्या दिया गया है? तो समानता, मतलब कानून की नजरों में सब एक समान है, इक्वलिटी बिफोर लॉ, ठीक है। आपसे पूछा जाता है कि चौदह में क्या है, तो इक्वलिटी बिफोर लॉ, ठीक है, इक्वलिटी बिफोर लॉ मतलब कानून के नजर में सब एक बराबर है। पंद्रह मैंने आपको बता दिया कि दोस्तों जो भी आपका भेदभाव होता है जो है जाति के नाम पे, लिंग के नाम पे, या फिर दोस्तों जन्म के स्थान के नाम पर, तो धर्म के नाम पर, वो नहीं होना चाहिए। सोलह में क्या दिया गया है कि सबको जो है इक्वल अपॉर्चुनिटी, किसकी बात की गई है? इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात की गई है, ठीक है। सत्रह में क्या दिया गया है? अनटचेबिलिटी मतलब प्रोहिबिशन, ठीक है, उन्मूलन, अस्पृश्यता का उन्मूलन, मतलब प्रोहिबिशन ऑफ अनटचेबिलिटी दिया गया है सत्रह में, ठीक है। और अठारह में क्या दिया गया है? तो प्रोहिबिशन ऑफ टाइटल, मतलब जो है उपाधियों का उन्मूलन, ठीक है। पहले जैसे जो राजा लोग रोते थे वो उपाधियां ले लेते थे, राजा धीराजा, महाराजा, महाराजा धीराजा, ठीक है, विक्रमादित्य, या फिर कोई सा भी टाइटल ले लेते थे। अब वो टाइटल नहीं ले सकते, अब सिर्फ टाइटल कौन से ले सकते हैं? डिफेंस के, जैसे लेफ्टिनेंट जनरल, कर्नल, ठीक है, ये सब ले सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। या फिर आप एजुकेशन पर्पस में ले सकते हैं, जैसे कि डॉक्टर आप अपने नाम के सामने टाइटल यूज़ कर सकते हो, या फिर प्रोफेसर यूज़ किया जाता है, प्रोफेसर, ठीक है। तो इस तरीके के टाइटल आप ले सकते हो, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, Yaoshang festival is native to which of the following place in India? कह रहे हैं योशांग त्योहार जो है भारत के निम्नलिखित में से स्थानों में से किस स्थान के मूल निवासियों से संबंधित है? महाराष्ट्र, मणिपुर, वेस्ट बंगाल और असम। क्या होगा यहाँ पे जल्दी से बताइए। मणिपुर कह रहे हैं, वेरी गुड, जो लोग कह रहे हैं मणिपुर उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मणिपुर की कैपिटल क्या हो जाएगी? इम्फाल हो जाएगी, ठीक है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री है वो कौन हो जाएंगे? एन बीरेन सिंह, ठीक है। यहाँ के राज्यपाल गवर्नर कौन है? अनुसुईया यूके, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। मणिपुर में ही आपको लोकटक झील मिलेगी। मणिपुर में ही दोस्तों विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान मतलब फ्लोटिंग नेशनल पार्क कीबुल लाम जो भी देखने को मिलेगा। कच्चाई लेमन को जीआई प्रोडक्ट जो है भौगोलिक संकेतक मणिपुर से ही दिया गया है और कच्चाई लेमन फेस्टिवल भी जो है कहाँ पर मनाया जाता है, तो मणिपुर में मनाया जाता है। ठीक है, चलिए, When was male basketball first included in the Olympic? कह रहे हैं पुरुष बास्केटबॉल को पहली बार ओलंपिक में कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ छत्तीस, कब किया गया था? यहाँ पे उन्नीस सौ चौरासी कह रहे हैं एएसआर, ओके बहुत ही बढ़िया। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं उन्नीस सौ चौरासी उनका गलत होगा भाई, उन्नीस सौ छत्तीस यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगर मैं ओलंपिक की बात करता हूँ तो ओलंपिक का गठन अठारह सौ छियानवे में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ छियानवे में हो गया था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और ओलंपिक जो है दोस्तों अगर हम बात करें और भारत ने जो है हॉकी में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीता है, आठ बार स्वर्ण पदक जीता है। दोस्तों अगर इंडिविजुअल गेम की बात करें तो भारत ने सिर्फ दो ही स्वर्ण पदक जीते हैं, एक अभिनव बिंद्रा जी ने जीता था, ठीक है, दो हज़ार आठ में अगर हम बात करते हैं बीजिंग ओलंपिक में, और दूसरा जो है दोस्तों नीरज चोपड़ा जी ने दो हज़ार बीस के टोक्यो ओलंपिक में जैवलिन थ्रो में जीता था, ठीक है, ये भी याद रखना है। अगला question, the Dungri festival is primarily celebrated in the state of, कह रहे हैं डुंगरी जो त्योहार है मुख्य रूप से डैश राज्य में मनाया जाता है, उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश। कहाँ पे मनाया जाता है जल्दी से बताइए, सभी लोग बताएंगे। हिमाचल प्रदेश कह रहे हैं, ओके ठीक है, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा भाई हिमाचल प्रदेश, क्योंकि देखिए वहां पे लैंग्वेज भी डोंगरी यूज होती है। आप लोगों ने शब्द सुने, लैंग्वेज सुने होंगे, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथली, राइट। तो डोंगरी जो शब्द है वो आपको हिमाचल प्रदेश साइड में देखने को भी मिलती है। हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें, मुख्यमंत्री कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है वो यहाँ के क्या है, मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के राज्यपाल गवर्नर जो है वो कौन है? शिव प्रताप शुक्ला। कौन है? शिव प्रताप शुक्ला। आपके एग्जाम में सीजीएल में पूछा गया था स्मोक फ्री स्टेट कौन सा है, तो स्मोक फ्री जो है स्टेट वो हिमाचल प्रदेश है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which among the following festival marks the birthday of great Buddhist saint J Tsongkhapa? निम्नलिखित में से कौन सा उत्सव जो है एक महान बौद्ध संत से जो है सोंग, सोंगखपा जन्मदिन का चिन्हित है? सरहुल, लोसर, तुशु और जो है यहाँ पे गलदन नामचोत। करेक्ट आंसर बताइए फटाफट से बताइए यहाँ पे। जी हाँ, जो लोग यहाँ पर कह रहे हैं ऑप्शन नंबर होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर, उनका पर करेक्ट आंसर हो गलदन नाम चोट जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। देखिए गौतम बुद्ध जी की अगर हम बात करते हैं तो गौतम बुद्ध जी का असली नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था। क्या था? सिद्धार्थ था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उनके पिता का नाम क्या था? सुदोधना, ठीक है, क्या नाम था? सुदोधना उनके पिता का नाम था, ये ध्यान रखिएगा। उनके माता का नाम क्या था? तो माया देवी था, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे।
और उनकी जो है दोस्तों फोस्टर मदर का जिन्होंने देखरेख की थी उनका नाम गौतमी था, ठीक है, गौतमी था, ये ध्यान रखिएगा। सिद्धार्थ जी के दोस्तों पुत्र का नाम क्या था? राहुल, मतलब गौतम बुद्ध जी के पुत्र का नाम क्या था? राहुल था, ये ध्यान रखिएगा। सिद्धार्थ जी का जन्म जो है पंद्रह बीसी में हुआ था, मतलब पाँच ईसा पूर्व में हुआ था, कहाँ पे? लुम्बिनी नेपाल में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया, लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल देखिए। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने क्या किए, हम लोगों ने वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल किए हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। और दोस्तों ये डेली क्लास होती है, आप टाइम नोट डाउन कर सकते हो, सुबह छः से सात बजे मंडे टू फ्राइडे आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। किस पे? डेली CRURENT AFFAIRS पे। ये यूट्यूब पर क्लासेस होती हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है आप लोगों के लिए। सवा सात बजे से आठ बजे तक जो अभी आप जिस क्लास में हो, ठीक है, वहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। साढ़े आठ से नौ बजे मास्टर क्लास पे और दो से तीन बजे जो है आप एसएससी जीडी की क्लास में जुड़ सकते हैं मेरे साथ, ठीक है। आ, ठीक है सर, स्टोमक के क्या पूछ रहे हैं अंशुमन? स्टोमक में दोस्तों डाइजेशन होता है प्रोटीन का, तो उसमें कौन इन्वॉल्व होता है, कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व होता है? तो रेनिन, पेप्सिन, ट्रिप्सिन तीनों होते हैं, ठीक है जी हाँ। और ठीक है, बहुत ही बढ़िया। चलिए सर, सीजीएल में टाइपिंग होती है, अक्कू जी सीजीएल में टाइपिंग नहीं होती है, आपका टीयर वन होगा, टीयर टू होगा वहाँ पे। और वहाँ पे दोस्तों टीयर टू में भी अगर आप ए, ए ओ और जे एस ओ के लिए जा रहे हो तो आपको दो पेपर और देने होते हैं वहाँ पे, फाइनेंशियल वाले, इकोनॉमिक्स वाले, ठीक है। चलिए सर ये एडिशनल रिजल्ट वाला न्यूज़ क्या है? एएम के एक्चुअली क्या हुआ है ना कि एसएससी सीजीएल ने ऑलरेडी चार दिसंबर को अपना जो है दोस्तों रिजल्ट घोषित कर दिया था, लेकिन आ, दो दिन बाद छः दिसंबर को वापस से जो है रिवाइज्ड रिजल्ट आया। उसमें ये कहा गया कि कुछ बच्चों के जो है दोस्तों यहाँ पे कुछ पाई गई हैं मिस्टेक्स वगैरह जो भी है, ठीक है, तो उनको जो है दोस्तों निकाल दिया गया है। तेईस बच्चे जो है दोस्तों कट ऑफ से बाहर हो गए हैं, ठीक है। आ, सर एसएससी के लिए एग्जाम प्रिपरेशन कैसे करें? मौलाना जी मैं इसके लिए एक अलग से क्लास लेकर आऊँगा, ठीक है, आपको वहां पर बता दूंगा किस तरीके से आप एसएससी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। चले आगे, ठीक है। आ, दोस्तों अगर हम बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अगर आप दोस्तों यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं, चाहे ib acio की कर रहे हो, चाहे आप किसी एसएससी जीडी कर रहे हो, तो एसएससी जीडी का देखिए कोर्स आपको मिल रहा है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे का जो है वो तीन सौ चौबीस रुपये में मिल रहा है। आपको कूपन कोड इस्तेमाल करना है गौरव एम और आपको यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, G A U R A V M, ठीक है। जब अच्छा देखिए यहाँ पे पीडीएफ कैसे मिलेगी, तो आपको at the rate Gaurav sir testbook आपको सर्च करना है, वहां पर आपको पब्लिक ग्रुप मिलेगा जहां पे यूट्यूब सेशन के अपडेट मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशन होते हैं और इंटरेक्शन भी कर सकते हैं। सर सीएचएसएल का मतलब सीएचएसएल का अच्छा टाइपिंग, टाइपिंग सीएचएसएल में होती है, ठीक है।
सर जीडी की क्लास कब लेते हैं? तो इशिका जी दोपहर को दो से तीन बजे होती है, ठीक है, इसलिए मैं लास्ट में आपको ये वाली स्लाइड जरूर दिखाता हूँ जिससे आप लोग टाइम नोट डाउन कर लीजिए। एसएससी जीडी की क्लास जो है दोपहर को दो से तीन बजे, ठीक है। आ, ठीक है, आगे बढ़े। सर आईबी का न्यू बैच कब आ रहा है? तो मोटिवेटिंग किंग जी आईबी किस एसए की एग्जाम कर रहे हैं, एसए एमटीएस वाली या एसीआईओ की कर रहे हैं? तो दोनों ही क्लास ऑलरेडी चल रही हैं। आप अगर एसए की कर रहे हैं तो एसए की भी और जो है आपकी क्या बोलते हैं एसीआईओ की भी तैयारी चल रही है, ठीक है। सर बायो का सेशन कब लेंगे? अंशुमन जी बायो के सेशन के लिए अभी थोड़ा सा होल्ड पे रखा है, डेफिनेटली जैसे ही होगा उसके लिए अलग से एक अपन क्लास कर लेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा देखिए कोर्स कैसे अवेल करना है वो मैं आपको फटाफट से जल्दी जल्दी से बता देता हूँ, और प्लेलिस्ट आप कैसे चेक कर सकते हैं। देखिए यूट्यूब पे जाके ना आप कोर्सेज अवेल कर सकते हो। यूट्यूब पे जाना है आपको, super coaching SSC railway by testbook channel पे चले जाइए। कहाँ पे? सुपर कोचिंग एसएससी, ये देखिए चल क्यों नहीं रहा है, ठीक है। यहाँ पे जैसे जाएंगे आपको जाना है, ठीक है, super coaching SSC railway by testbook channel, और जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे आपको देखिए सारी क्लासेस मिल जाती हैं। जो लाइव क्लास चल रही है इसी पे जाएंगे। स्क्रॉल डाउन करके सबसे पहले तो जिन्होंने लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर कर देंगे। यहाँ पर देखेंगे SSC SuperCoaching की लिंक मिलेगी, आप इसको क्लिक करिएगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जहां पर सर एसएससी सिलेबस बताओ ना सर। तो महेश जी एसएससी के कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हो? सिलेबस देखिए आपको कहीं पे डिफाइन नहीं मिलेगा, आपको डायरेक्टली लिखा हुआ है हिस्ट्री, पॉलिटी, जनरल साइंस ऐसे करके लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं दिया कि पूरा डिफाइन किया गया हो कि इस पार्ट से ये वाला पार्ट, इन्होंने लिख दिया आर्ट एंड कल्चर। आप देखिए किसी भी नोटिफिकेशन चले आएगा, चाहे सीजीएल पे चले आएगा चाहे सीएचएसएल पे, सेम दोस्तों नोटिफिकेशन है, ठीक है। मतलब पैटर्न जो है दोस्तों सीजीएल सीएचएसएल का तो सेम है, ठीक है। और वहां पे अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, बाकी जो है आपका सिलेबस सेम रहता है, क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग रहता है, ठीक है। ASR postal assistant, postal assistant के लिए दोस्तों अगर आप पोस्टल असिस्टेंट के लिए जा रहे हो तो वहां पर आपको टाइपिंग चाहिए होती है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखिए सुपर कोचिंग पे क्लिक करेंगे, आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उस पर चले जाइए। एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हो तो SSC GD, SSC super pack, IB ACIO, ठीक है, सारे एग्जाम आपको मिल जाएंगे। सीजीएल, जैसे मान लीजिए आप ib acio की कर रहे हो, ठीक है, तो ib acio पे गए, वहां पे आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो कौन कौन से सुपर टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, डेमो क्लासेस आप चेक कर सकते हो, टेस्ट सीरीज चेक कर सकते हो, स्टडी नोट्स और प्राइसिंग भी चेक कर सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे आप लोग अप्लाई करेंगे कूपन कोड, ठीक है, और कूपन कोड क्या है, गौरव एम। किसी भी कोर्स को आप जो है दोस्तों अगर अवेल कर रहे हैं, सिर्फ आपको कूपन कोड यूज करना है गौरव एम, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। इस तरीके से आप दोस्तों सारे ही कर पाएंगे। आ, ठीक है, सीजीएल में टाइपिंग नहीं है दोस्तों, ठीक है। चलिए तो दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त, ठीक है। आ, ठीक है, मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। और अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।